ज़्यादातर लोग बारिश के मौसम में पकौड़ी खाना पसंद करते हैं और आज यहाँ पर बारिश हो चुकी है और यहाँ पर मौसम एकदम से ठंडा हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए प्याज की पकौड़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो बहुत ही टेस्टी और अच्छी लगती है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग टेस्ट के साथ हम इसको बनाने वाले हैं। और बनाने में इतनी आसान है कि इसको हर कोई बना सकता है। तो चलिए फिर इस रेसिपी को बनाना हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर कुछ प्याज ले लेने हैं और अच्छे प्याज देखकर आप ले लीजिए, थोड़े मीडियम साइज़ के। और अब हम इसको पहले तो छील लेते हैं ऊपर से। तो प्याज को धोना वगैरह कुछ नहीं रहता है, इसको डायरेक्ट इस तरीके से आप छील लीजिएगा और इसके छिलके आप हटा लीजिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं प्याज को अच्छे से मैंने छील लिया है और अभी हमें इसको जो है प्याज की पकौड़ी जब भी आप बनाते हैं तो इसको लंबाई में ही काटिएगा। लंबाई में प्याज को काटने के बाद इसके लच्छे बनते हैं जो काफ़ी ज़्यादा पकौड़ियाँ अच्छी बनती है और उसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। तो कुछ लंबाई में हमने इस तरीके से प्याज को काट लिया। आप देख सकते हैं एकदम बारीक पतले पतले नहीं करें, थोड़ा सा मोटा रखें ताकि जो लच्छे बनेंगे थोड़े से मोटे बनेंगे और पकौड़ी का टेस्ट काफ़ी अच्छा लगेगा। तो मैं इसको जो है थोड़ा दस मिनट बाद बनाने वाली हूँ। तो मैं इसको थोड़ी देर पानी में प्याज को डालकर रखूँगी जिससे कि प्याज के अंदर स्मेल नहीं आए, क्योंकि प्याज के अंदर बहुत जल्दी स्मेल आने लग जाती है जो पसंद नहीं आती है। तो अगर आप इसको पानी के अंदर डाल के रखेंगे तो इसके अंदर स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो इस तरीके से मैं इसको ढककर छोड़ देती हूँ। 10 से 15 मिनट बाद मैं इसको बनाने वाली हूँ। तो प्याज को हमने सारे काट लिए हैं और ढककर इसको छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, देखिए 10 मिनट हो चुकी हैं और अभी हमें इसका सारा पानी निकाल देना है। तो पहले हम इसका पानी निकाल देते हैं। चलिए फिर आगे की तैयारी करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, देखिए एक दूसरा बड़ा बाउल ले लिया है और प्याज के अंदर हमने सारा का सारे पानी अच्छे से छलनी के अंदर निकाल दिया है। तो अभी हमें जो प्याज हैं वो एक बड़े बाउल के अंदर हमें डाल देने हैं और इसका जो हमने पानी है एक्स्ट्रा वो निकाल दिया है और अभी हम इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर अजवाइन डालनी है। अजवाइन डाइजेशन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है और इससे एक पकौड़े का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है, इसीलिए अजवाइन को बिल्कुल भी स्किप ना करें दोस्तों। और इसको जो है अच्छे फ्लेवर के लिए इसको जो है थोड़ा सा हाथों से मसल कर डालिए, जिससे कि अजवाइन का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। अब इसके अंदर कुटी हुई हरी मिर्च डाल देना है। मैंने यहाँ पर चार से पाँच हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है, आप देख सकते हैं। और इसको जो है इसके अंदर हमें डाल देना है। साथ में आधा टीस्पून इसके अंदर हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है। अगर आप चाहें तो हल्दी पाउडर को स्किप भी कर सकते हैं। साथ में स्वाद के अनुसार नमक डाल देना है। अब थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर हमें एक छोटी चम्मच यहाँ पर मैंने लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो थोड़ा कम डालिएगा या फिर स्किप कीजिएगा, हरी मिर्च डाली हुई है। साथ में एक चौथाई चम्मच हमने यहाँ पर हींग पाउडर डाल दिया है और अब हम बेसन डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप बेसन और एक चौथाई कप और ले लिया है।
तो अब हम इसके ऊपर हरा धनिया डाल देंगे कटा हुआ। तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया इसके अंदर डाल दिया है। और अब जो है इसको अच्छे से मिक्स कीजिए। अभी मैंने इसके अंदर पानी वगैरह कुछ नहीं डाला, पहले इसको अच्छे से मिक्स कीजिए ताकि जो प्याज है उसके लच्छे जो हैं अलग हो जाए। तो इस तरीके से एक एक इसको अच्छे से मिक्स करते जाइए जिससे कि प्याज जो है सारे लच्छे खुल जाए उसके। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है पूरी तरीके से। और अभी हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक मिश्रण बैटर तैयार करेंगे। तो हमें पानी अधिक नहीं डालना है, बैटर को गाढ़ा रखना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, देखिए इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है, पानी अधिक नहीं डालना है, इस बात का ध्यान रखिए। और जब भी हम प्याज की पकौड़ी बनाते हैं तो बेसन का भी हमें कम ही इस्तेमाल करना होता है, ज़्यादा नहीं करना होता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, यानी कि प्याज की अच्छे से कोटिंग हो जानी चाहिए बेसन की, बस इतना ही बेसन हमें इसके अंदर डालना होता है। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो इसके अंदर अलग से अपनी मनपसंद अनुसार कुछ भी मसाला डाल सकते हैं, लेकिन नॉर्मली अगर आप इसी तरीके से पकौड़ी बनाएंगे तो इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो चलिए फिर तेल गर्म हो चुका है, हमने पहले ही इसको गर्म होने के लिए रख दिया था। और अभी हाथों की सहायता से या फिर चम्मच की सहायता से जैसा आपको पसंद आए वैसा इस तरीके से थोड़े-थोड़े इस तरीके से मिश्रण को इस तरीके से डालती जाइए उंगलियों की सहायता से। और हाथ को थोड़ा ऊपर रखिए, एकदम ज़्यादा अंदर की तरफ ना रखिए, नहीं तो तेल के छींटे भी उड़ सकते हैं। और सावधानी से कीजिए, नहीं तो तेल का छींटा उड़ जाएगा तो हमारा जो हाथ है वो जल सकता है। अब इसको एक मिनट अच्छे से कुक होने दीजिए। एक मिनट के बाद इसको पलट लीजिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, देखिए इस तरीके से हमें जो है लगभग तीन से चार मिनट के लिए इसको हमें अच्छे से आ, तलना है। और फ्रेंड्स जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए अच्छे से और हमें जो है तेल को अच्छा गर्म होने के बाद गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। एकदम हाई रखेंगे तो जो पकौड़ी है वो जल भी सकती है या फिर अंदर से कच्ची रह जाएगी। ये पकौड़ी वैसे तो जल्दी बनकर तैयार हो जाती है, इसको पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें जो है सारी की सारी पकौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेनी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, देखिए दूसरा बैच भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। और इसी तरीके से हमें जो है प्याज की पकौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए ये भी अच्छे से सीख चुकी हैं और इसका भी कलर काफ़ी अच्छे से चेंज हो चुका है, तो इसको भी हम निकाल देंगे। तो आज जो है फ्रेंड्स गोवा में बारिश हो चुकी है और मौसम एकदम ठंडा हो चुका है। तो अगर आपकी बारिश में इसको आप बनाकर खाते हैं तो यकीनन आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा।
तो फ्रेंड्स, मैंने इसको टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं या फिर अपनी मनपसंद चटनी के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। उम्मीद है फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। साथ में वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम इसी तरीके की नई नई रेसिपीज़ के साथ हमेशा आपको मिलते रहते हैं। तो अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आप इसको बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।